नमस्कार मित्रों स्वागत है आपका हमारे इस चैनल आरही गुप्ता टेक मी आप सभी के लिए बड़ी अपडीट निकल के आ चुकी है CSC के अंदर CSC डिश्टल सेवा के अंदर एक और नई CSC डिश्टल सेवा पोर्टल के अंदर एक और नई गौवर्मेंट की सर्विस को लाइब कर दिया गये है जहाँ पर आप सभी CSC वेली काम करेंगे तो आप सभी को प्रती रजिस्ट्रेशन 100 रुपे से लेकर 200 रुपे तक कमिशन दिया जाएगा और यह काम हर एक राज्जी में होगा भारत की जितने भी राज्जे हैं सभी राज्जों में CSC वेली इस काम को कर सकते हैं काफी अच्छा काम है तो अगर आप एक CSC वेली हैं Common Services संचालक हैं और आप सभी CSC की Services में काम करना चाहते हैं तो आप सभी के लिए सबसे बड़ी अपडेट निकल के आ चुकी है हाल ही में CSC के मादिम से गौर्मन की जो दो नई सर्विस को लौंच की गई है पहला है Rent Agreement Service दूसरा है Affidavit Service जिसमें के आप काम को कर सकते हैं CSC के मादिम से आप सभी Rent Agreement इंस्टंट पांच मिनट के अंदर बना कर कस्टमर को प्रवाइड कर सकते हैं सते साथ Affidavit को भी आप प्रवाइड करा पाएंगे आई यह जानते हैं कि हम सभी CSC के मादिम से Rent Agreement या फिर Affidavit कैसे बनाएंगे इसके लिए सबसे पहले आपको अपनी ID Password से डिजिटल से वा पोटल के अंदर लोगिन हो जाना है लोगिन हो जाने के बाद आप सभी को यहाप सर्च आइकन पर क्लिक करना है यहाँ आपको सर्च कर लेना है Rent इतना सर्च करेंगे तो यहाँ आपको तीस्य नमबर पर आप Agreement in Government आपको इस वाले Option पर क्लिक कर देना है जैसे ही आप इस Option पर क्लिक करेंगे इस Option पर क्लिक करने के बाद आप सभी की स्क्रीन पर इस प्रिकार से यह लभ्यार्थी पोटल जो है यह ओपन हो जाएगा यहाँ पर CSC के माध्यम से टुटर पर टूइट करके भी बताया गि और आपका जो Rent Agreement है वो Instant त्यार हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पर आ चुके हैं हम इस पर अब यहाँ पर आने के बाद आपको Login with Digital सेवा Connect पर क्लिक कर देना है जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करने के बाद आप अपनी CSC ID के द्वारा Automatic रूप से इसके अ इंदर Login हो जाएंगे Login हो जाने के ततपेश्यात आप यहाँ देख पाएंगे यहाँ पर आपका नाम लिखा हुआ जगर से कि मेरा नाम राजन है तो यहाँ पर मेरा नाम लिखा हुआ चुका है Welcome राजन अब इस परिकार से आपका जो है डैसबोर्ड ओपन हो जाएगा यहाँ से आप सभी किस प्रिकार से Rent Agreement या फिर Affidavit को बना सकते हैं इसके लिए यहाँ पर आपको Option देखने को मिलेगा New Application इस पर क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करने के बाद इसके अंदर आप सभी को Legal Services का Option दिखाए तक जिसमें की कई सारी सर्विस आपको देखने को मिलेगा जैसे कि यहाँ पर Rent Agreement है Residential और यहाँ पर Change of Name Affidavit, Proof of Income Affidavit, Proof of Date of Birth Affidavit, Proof of Address Affidavit, No Criminal Record Affidavit, ठीक है साथ चाथ यहाँ पर GAP Education Affidavit है, Education Loan Affidavit है, यहाँ पर Issue of Duplicate Certificate Mark Seat Affidavit और मतलब यहाँ पर जितने भी काम होते हैं Online से Related, सभी प्रकार के आप सभी यहाँ पर Affidavit को बना सकते हैं, और Rent Agreement को भी बना सकते हैं, यहाँ पर एक एक करके सभी Affidavit के बारे में जान सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं, कितने प्रकार के आप Affidavit बनते हैं Market में, तह कम भी होने वाली है तो यहां पर इस प्रिकार साब इसको देख लेंगे हालाकि आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप सभी जो है वह रेंट एग्रिमेंट कैसे बनाएंगे ठीक है तो रेंट एग्रिमेंट बनाने के लिए यहां पर आपको option मिलता है रेंट ए इस पर सेलेक्शन किया है इस पर सब्सक्राइब करने के बाद आप सभी के सामने दो आप्सेन आता है पहला है अब आपको customer का mobile नमबर डालना है और request OTP पर click करना है तो यहां पर आपके नमबर पर OTP आ चुका है उस OTP को आप यहां डालेंगे हमने यहां पर OTP को fill कर दिया है फिर हम यहां पर login पर click करेंगे ठीक है login पर click करने के बाद आप से यहां पर देख सकते हैं इस प्रिकार से यहां पर आपको option मिलता है proceed to apply इस पर आप click करेंगे इस पर click करने के बाद आप से स्क्रीन पर इस प्रिकार से देख सकते हैं form आ जाएगा इस form को आपको प्रोपर तरीके से fill करना होगा जैसे कि यहां पर दिसकते हैं land road laser details यहां पर fill करना होगी ठीक है इसके बाद यहां कि जो मालिक है उसका details आपको fill करना है उसके date of birth उसका detail address फिल करना है area pin code पूरा detail यहां पर तेनर्स लेसस डीटेल यानि कि जो किराया पर ले रहा है उसका details आप सभी यहां पर प्रोपर तरीके से fill करेंगे और इसके बाद यहां पर प्रोपर्टी की details फिल करेंगे property details फिल करन प्रोपर तरीके से fill कर लेना है फिल करने के बाद यहां पर self declaration आता है इसको आप टिक करेंगे तो जितने भी option आप फिल कर देंगे तो इस प्रेकार से आप सभी के सामने जो है यह green tick लग जाएगा फिर आप यहां पे save पर click करोगे click करने के बाद आपके सामने preview पे जाएग और उसके बाद अगर आपको लगता है कि हाँ सब कुछ आपने details फिल किया है तो आप process पे click करोगे तो फिर यह आपको redirect करेगा CSC payment page पे जहां पर आपको अपनी CSC wallet से 200 रुपे का charge कटवाना होगा और इसके बाद फिर उसमें से जो कुछ amount है वो आपके wallet में ही रह जाएग और फिर instant उसका जो rent agreement है वो ready हो जाएगा जिसो कि आप print करके customer को दे पाएंगे ठीक है तो इस प्रिकार से आप सभी यहां से rent agreement बना सकते हैं बाकि अगर आपको इसका full training video देखना है तो मैंने अपने channel पे already जो है full training video upload किया है जिस video में आप सभी को rent agreement और affidavit दोनों ही documents के बारे में विशेश जानकारी आपको दी गई है और उस वीडियो को आप लोग देख लिजेगा rent agreement और affidavit की complete जो वीडियो है मैंने full training video जो की CSC अधिकारी के दोरा बताई जाती है वो मैंने अपने YouTube चैनल पे upload कर रखा है तो आप लोग यहां पर आकर इसको देख ही है ठीक है उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे समझ गये हैं अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें साथ ही साथ नोटिफिकेशन बल आइकन को आउन करें ताकि इसी प्रिजार की informative वीडियो आप से भी को सबसे पहले मिल पाए ठीक ह जले इस वीडियो के ही समाप्त करते हैं मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार